So DPC के इस एपिसोड में मैं आपको मिलाने वाला हूँ राहूल भटनागर भाई से जिन्होंने तीन TEDx टॉक दिये है छे जोज टॉक्स दिये है मुझे लगता किसी और ने इतने सारे जोज टॉक्स अल्रेडी दिये हुए काफी सारी वैल्यूबल बाते आपको इस पॉड्कस से सीखने मिलेगी पक्का उनके जो भाई है सौरब भटनागर वहीज अल्सो वेरी अमीजिंग मिलता आप बोल सकते हैं दुनों भाई जो है न एक शेर तो दूसरा सवास से रहे सो दूनों ही बहुत अमीजिंग क्रिएटर्स हैं बहुत अमीजिंग बाते सिखाते हैं लेकिन अभी स्टार्ट करते हैं राहूल भटनागर भाई की बातों से सो लेट स्टार्ट पॉड्कस्ट वित राहूल भटनागर स्टार्ट वाई वापी से मिले इनरसें सब तहली बार हम लोग एक्चली मिले हैं आज मिले हैं वैसे बात बार हुई है बहुत बार सच मुलू तो एक-दो साल हो गए होंगे पहले हमारी टीम था तो तब हम लोग काफी सारे कॉंटेंट क्रियेटर्स को परसनली रीच आउ अगर को वाई भी अगर आने वाले थे फिर फाईनली कुछ को लब हुआ अब यहान पर है अचली वने तभी सोचा त हम भाई से मिलोंगा बाही के कामकार ने कई साल सी फॉलो कर रहा हूं इनको देख रहा हों कर रहा है कि फ़नल मतलब डिजिटली ग्रोग होना नहीं कम लोग करते हैं हाँ इंडिया में तो मतलब मैंने बहुत कम लोगों की देखा हूं इस लेवल पर करते हुए और कर भी रहे तो मुझे पता नहीं चला थीघ desigitally, में अपने आपको मांके अच्छे से रहा है तीक है तो सअरभ भाय रहूल भाय दुनों बहुत अच्छे से कर रहे और कब से कर नवगा रहे चाहरे सब्सक्ड कर ताफिक करता है कि मैं अपने वेबिनार करना शुरू करऊ था तो 2018 में हमको उस समय पर विडियो बना के लोगो को समझाना पड़ता था कि जूम पर सेशन जोईन के से करना है वेबिनार्स में कि लोग करता ही नहीं तो वो फिर उस समय पर शुरुवात करी हमने और जो हमारा पहला मेगा वेबिनार जो हमने कर था तब से लेकर अभी तक यह है कि एक चीज में बहुत प्राउडली बोल सकता हूं I don't think कि पूरी कंट्री में जितने वेबिनार्स मैंने करें है सेल्स प्लस लाइब ट्रेनिंग्स प्लस पिछ किसी ने भी नी करोंगे इंडिया में मिला कि आसपास भी नी होगा वह शुर क्योंकि मैंने भी देखा नियुक्ष और कुछी को मैंने देखा नहीं अतना करता है वह इसब स्टार्ट कहां से हो तब आप कहां से स्टार्ट किया थे तम जिरो से अपने स्टार्ट किया तो उससे रिलेटेट कुछ तोड़ा बताओ कि आपकी स्टोरी एंदिक लोगों को बहुत इंस्पार कर सकती है यह मैं 2009 में एंबीए करना ही था था पुने जब हम पुने में एंबीए कर रहे थे बिकॉस मैं तभी भी पुब्लिक स्टीग करता था अच्छे से एंड में नेटवर्क मार्केटिंग ऑपिचुनिटी मेरे सामने यह उसका पार्ट जब मैं 2010 की बाते है 2010 खतम ही हो था उस समय पर उस समय पर फिफ्टी थाउजन रुपी पर दे थू नेटवर्क मार्केटिंग तो भई उस समय पर तो पचास हाँ रुपे आज से दस साल पहले तो बहुत ही बड़ा आमाउंट अट रोजाना का अ तब हम लोग को अपना मैं की बड़ा सब रीपे करा और मैं अपने बाच का टॉपर था और हमने प्लेस्मेंट इंज जो था हो दमारा उसका भी में हैड था लेकिन मैं ने बहुत प्लेस्मेंट के लिए नहीं जाओंगा इंट विल स्टार्टी अछिए अनफॉचिनटली वह कंपनी बंद हो गई और मैं जोब के लिए मना कर चुका था और उसके बाद फिर मैंने अपना वेंचर शुडू करा तो हमें एक साल तो फिगर आउट करने में लग गया कि क्या करना है और फ्रॉम अटाइम विए फिफ्टी थाउजन रुपीस पर डे मुझसे लोग पुछते भी है मेरे जोष्टॉक को देखके ना कि ऐसा कैसे सकता है कि एक पचास अजार रोजाना से 500 रुपे महीने तक आजाए वो इसलिए कि घरवालों से पैसे लेने निए निए हमको यह था कि यार ममी पापा बोले जॉब कर लो फिर अगर ऐसा है तो और मेरी जितनी सेविंग्स थी हम सब्सक्राइब कर देहरदून तो अविसलिए में पैसे नहीं दूंगा घर पर होंगा तो खाना घर पर बनता था लेकिन इसके अलावा मिर पास पैसे नहीं होते था तो फॉर एंटायर मन्त अई उस्टू सर्वाइब अधर रुपीस पर मन्त अंट ऐसा काई बार होथा सा कि हम दुकानों में जाते थे तो पैसे नहीं होते तो मेरे एक दोस्ते अंधिरेंद्र चौधरी उनकी फोटो भी यहां पर डालेंगी अच्छा लेगा तो वो पै करते थे तो थोड़ा संदर से गिल्ट भी आता था कि दूसरा बंदा पै कर रहा है आर वैसे हम है नहीं कि क वो चौत वह गता है पिर लुगाँ प öच्छा पार मेरे साथख के अच्छा गररे नहीं किए लिगण ब्रड़ी ओगज़ागा टालेंट ब दा अच्छा थे तो तब नहीं को सो दूनह आए एक है काम कर्रें डोना किन पैसे नह आ रहे और पिछ करें, then I realized, yeah, there would be a lot of people who are just like Rahul Bhattnagar who would be struggling in their life, because they don't have the right guidance, they don't have the right mentorship वो चाहाकर भी जो उनकी मन की बात है वो अपने parents तक नहीं पहुचा पारे होंगे नहीं समझ पाते है parents भी कई बार क्योंकि वो भी human beings है, वो भी society की बातों से, रिष्टदारों की बातों से affect हो जाते हैं, तो लोगों के जरुरुयत है and मैं ये चीज़ बार-बार बोलता हूँ कि I genuinely and very proudly feel that मेरे अंदर एक आवाज है, I have a voice and I have the ability to empower other people, तो अगर मैं सिर्फ अपने लिए कुछ करता रहूँग, तो बहुत सारे incidents हुए था, अगर मुझसे लोग पुछते हैं, did you feel like quitting or not? I feel like quitting multiple times बार-बार ये लगता था, कि मैं कर क्यू रहूँ हूँ? एक और एक रोड पर मैं और सौरब चल रहे थे पैदल-पैदल और हम वापस में बात कर रहे हैं, कभी कर भी पाएंगे, हो भी पाएंगे कि नहीं? Because it was a very tough phase. So 2011 से 2018 तक, literally I did not have any money, 7 years. So, अभी जैसे, हम यहाँ बैठके वीडियो बना रहे हैं, यह सारी चीज़े तो आपन कभी सोच भी नहीं सब्सक्ते हैं Taaj! Taaj! I was walking in Marine Drive यहाँ यहाँ वाक देड़ बना रात को बाएंगे यहाँ बहुका था जाएंगे बहुत अज्गेए So, सामने एक Trident Hotel है पाएंगे So, मैं एक Trident में चलते हैं In Trident में गए, डीज़े संग मेरा फ्रेंड था यहाँ यहाँ था यहाँ यहाँ था दो सैंविच और दो चाय का हमने 4,000 पे कि हैं मतला हमने भाई ने पे की तो यह टाइम आ चुका है लिक डिफरेंस डिफरेंस है और इस नोट जिस अबाद मुनी तो ही उससे बड़ी चीजी है कि freedom है कि आप कहीं से भी काम कर सकते हो financial freedom कर सकते हो तो मेरको यह लगता है कि आपको 2-3 चीजे जो हम discuss करेंगे भी environment सही होना बहुत ज़रूरी है सही direction में काम करना बहुत ज़रूरी है सही लोगों के संग रहना भुथ ज़रूरी है जो कौन सा कपड़ा चाहिए वह आपको मेंटर ही बता सकते हैं कि आप भी यह चीज करना जाता है और वह चुटी चुटी चीज़े बहुत बड़ा डिफरेंस करती है लॉग रन में बुक्स के दुरू आप कई बार नहीं हो सकते हो गलेट डिरेक्शन में भी घुष सकते हो लेकिंटर कर रहेगा तो वह देखके बता देगा भाई तू गलत कर रहा है यह मत कर दो आपके बहुत लादा पैसे बचते हैं और भी चीज होती है आपने माना को यह गलती कर दी उस गलती में आपका टाइम भी चला गया पैसे भी चला गया तो आपको नेक्स डिस्यूशन लेने से पहले घब रहा होगे हमारे पास फंड भी लिमिटेड होता है तो उसमें से बहुत सारा फंड हमारा खो गया चला गया तो भाई फिर वह फंड भी जिनरेट तो आपकी एक आपको अचली दो साल तक भी पीछले जा सकते हैं तो वह गलतीया आप नहीं करते हो अगर आपके फासे कमें टार होता है तो यह एक इन्वेस्मेंट कब ऐसी होता है, अगर आप 100 रुपे अगर आप लूस कर दोगे, 100 रुपे गेन करोगे तो आपको फायदा होगा, यह 100 रुपे लूस कर दोगे, तो आपको डबल करना पड़ेगा 100 का फायदा करने के लिए, यह चीज़ बहुत सही और मेंटल्स के त अगर घर दुकान दुकान, इवेंट इवेंट शॉप्स में जा जा के कार्ड बनाते थे, लोगों के, कॉलेज के बाहर जा के कार्ड बनाते थे, अब अब एक बाद, आप 16-17 साल के बच्चों को बोल रहे हो कि मेरा कार्ड ले लो, उसमें भी लो ऐसे मूह बनागे चले ज या तो किसी कबंदे को ये पताओ कि मेरे पास कोई और अपरचुनिटी नहीं है, I always knew कि मेरे पास तो अपरचुनिटी है, मैंने कोर्स भी कर रहा था, MB, Oil & Gas, उसमें सिर्फ तीन कॉलेजिस थे, जो पूरे भारत में कोर्स कराते थे, यानि हर साल सिर्फ 200 बिच्चे वो कोर लेकिन जब आपको पता है कि यार मेरे पास तो अप्शन भरके हैं, कोई भी चीज कर सकते हो, और मैं नेट्वर्क मार्केटिंग भी कर चुका तो मेरे को बहुत सारे नेट्वर्क मार्केटर्स कंपनी रीच आउट कर थी कि आप 5 लाग 10 लाग रुपे ले और हमारी कंपन करने हैं, इस जारे की आपको पता होता है कि यारुन हर था लोगों कम ने चल लेंले हैं, मैंіє अलत अंग कर चुके डंपनम संहा अर में लोगोगो होगोगों कार चलो हैथ तो दो में बहुत जाध टादा टाइम चला गया, then finally, sorry of my younger brother, he shifted to Delhi, he started doing things online, I realized that my forte is communication and if I am just doing my sessions at colleges and universities, तो मैं ग्रो नी करूँगा, so फिर हम हमारा content online लेकर कहे, और बीच में तो भाई, इतने सारे incidents है ना कि मलब लोगों को अगर बताने लग जाओंगा, हमें, दुकानदारों ने भार निकला है, निस्तेदाarों लेकाल है, अच्छी की और भार निकाला है, और रिस्तेदारों ने भूला है, यह कि अमकि दिए अट्रणणा दाटीजा थिएप संव्ट मयाता है अदाताएव वो दो खोड़ाए था कि बच्चों को नहीं दे सकते हैं. मदब, we were just thinking, कि हम ऐसी कुछ गलती तो नहीं करने, वो अज़िस त्रीट करा जा रहा है, because the harsh reality is that, till the time you don't become successful, nobody values you. Nobody appreciates the effort. बोट सिंपल ती चीज आया है, आपको पता होगा चांद पर पहला जाने वाला आदमी कौन है, second कौन है, third कौन है, nobody knows. And जो जाने के रस्ते में fail होगा है, nobody knows them. So unfortunately, because of our school education, college education and everything, हमारा mindset ऐसी बना दिया गया है, कि आप जब तक try कर रहे हो successful नहीं हो जाते, आपको कोई पूछता नहीं है. यह बहुत बड़ी तरासती है, धीरे-धीरे चीज़े चेंज हो रही है, लेकिन यह मुचीज मुझे पता थी कि या, उस समय पर एक मेरे फ्रेंड नहीं दिरेंजन के बारे मैंने बोला, उनने एक चीज़ भोली थिया, रहुल भाई, अगर हम सक्सेस्फुल नहीं होंगे तो, मैंनो लाँ, we don't have a choice. यह थे साल दे चुके हैं, तो सक्सेस्फुल तो होंगे होंगे, क्योंकि यह थोड़ी थॉट तो आनी नहीं होंगे तो, तो, but it is very difficult, and for me, even though मेरे को अंदर से मैं तूटा वाऊं, बाहर मेरी टीम मुझको लुक अप्टू करती है, तो उनके सामने तो, I have to put up a brave face, कि, रहे, सब ठीक है, सब हो जाएगा, यह और, कैसे होगा यह, I don't know, लेकिन आप अपने टीम को नहीं बोल सकते थे चीज़ करते तो, तो, प्रेशर के से अंदर करते थे तो, प्रेशर के से अंदर करते थे तीम है, और रिजल्ट करते थे तीम है, मतलब, I had put on weight, मैं थोड़ा anxiety भी होता था, बहुत जादा जब challenges होने लगे थे, तो, semi-depression वाला भी phase आगया था, और मेरे को डर लगता था, चीज़ों को लेकि क्या होगा, कैसे होगा, इसलिए weight भी put on होगया था, and your confidence goes down, from a time when you are so confident, तोड़ के आप sessions कर रहे हो, आपके पास, हमारे college में, हमारी college owner के बाद, सबसे महेंगी कार मुझ पे थी, उसके बाद, अप ऐसे phase में चले जाते हो, तो यार, मुश्किल तो होता है, और मैं मेरे को नहीं पता, मैं आपको honestly बताओ, कि how did I sustain, but somehow we sustained, and जब हमने को sustain करते चले चले गए, धीरे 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 चीज़े, and that is the reason why, whatever I do today, I do it with a lot of passion, because I know, कि जो भी मेरे पासे भी results आइं, it has taken a long time coming, so मैं इसलिए हरेक छोटी चीज़ को बहुत जादा वाल्यू करता हूं, यही है कारण है कि मैं लोगों को भी बहुत जादा वाल्यू करता हूं, मेरे को जब लोग मिलते भी हैं, वो यही बुलते हैं, you come across as a very down-to-earth person, because I am that way, and I always want to be that way, तो अगर आप वो वाला phase जब आप लेके जाते हो, तो फिर you value everything that comes your way, good people, more good relationships, good food, good environment, good more money coming to you, you value everything then, आपको हर चोटी-चोटी चीज बहत महाईने रखती है आपके लिए, वो फेस जो खराब फेस था, उसको मतलब उससे ओवरकम करने के लिए क्या किया तुमने, कैसे survive कर पाया, यार देखो मैं ये तो नहीं बोलूँगा, I was driven, I was driven, so that drive kept me going, and then the other thing is, I did not have a choice, I was responsible for six more people, अब जिसे अगर एक पिता होता है, वो पिता अगर परिवार में तीन बच्चे हैं, वो उनके लिए जिम्मेदार है, उनको परवरिश करने के लिए, तो वो कुछ भी करके करेगा, तो मेरे संग भी यही था, मैं जो बाहर नहीं जा रहा था ना यार, उसके दो कारण थे, एक तो मेरे को मेरा विजन था और दूसरा, मेरे को यह था कि अगर मैं चला गया, तो जो मेरी टीम में 6 लोग यह उनका क्या हो, वो कैसे ग्रो करेंगे, तो वो एक बर्डन भी मेरे उपर था बहुत लंबे समय तक, बट नाव आई रियलाइज कि जब तक मैं successful नहीं बनुगा, मैं दूसरे लोग को successful नहीं बना सकता हूँ, यही चीज़ मैं लोग को भी समझाता हूँ भी, बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं से, बहुत साथ अंड्यू बर्डन अपने उपर लेके चलते हो जो कि हटाना है, तो वो बर्डन हम लेके चले थे बहुत लंबे समय तक, बट धीरे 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 करके चीज़े ठीक हो नहीं शुरू ही, मेरी जोस्टॉक बहुत बहुत पॉपिलर वी थी, इसलिए थी कि I had a story to tell, बहुत सारे लोग रिलेट करते हैं, बहुत सारे लोग रिलेट करते हैं, अगर यह मुश्किले नहीं आती तो अपन क्या बोलते हैं, बने बिसने शुरू करा जैसे एक मुवी थी, जो में MBA कर रहा था, उसलिए मेर को Rocket Singh मुवी ने बहुत इंस्पायर कर रहा था, अभी मुझे पता है, कि जो भी Rocket Singh में दिखाए गया वो सब जूट है, इतनी आसानी से सक्सेस नहीं आता, आपने 6 महीने बिसनस बना दिया, पहले क्लाइन के पास गया, और वो कनवर्ट हो गया, आसा नहीं होता, ऐसा कहीं होता, इस जो में मतलब देखने के लिए अच्छा लगता है, लेकिन रहले इसमें अच्छा लगता था, क्योंकि उसमें आपको रिगाउंड रहले नहीं पता थी, अभी अगर आप देखोगे नहीं है, TVF pictures, that is what shows you the reality, कितना hardship होता है, तो इसलिए हम रिलेट करते हैं, उसमें अच्छा थाथा है, सब ठीक है, आसान हो जाता है, मुवीज में भी दिखाया जाता है, and unfortunately, that is the reason why people crumble, because उनको लगता है, कि चीज़े easy हैं, but they are not, पहले से जिसे आपने बुला, आज में पहली बार यहां पहा है, मेरा भी आज पहला experience है, that is why we are rejoicing it more, तो अगर हमेशा से हो जाता तो फिर कभी भी नहीं, मेरे को याद है कि मैं Trident में गया था, अगर पहले दिन सब अफॉर्ड कर लेते हैं, तो यह सारी चीज़े कभी हमारे पास आती ही नहीं memories के तॉर्ट Actually, actually, मेरे को लगता है, सबसे best life वही जीता है, जो एना एक नीचे से इंपर के तॉर्ट तरीके बीजाता है, एक billionaire था, Tony Robbins का, पूछते हैं, वह पूछते हैं, अभी तुम्हारे पास सब कुछ है, you have money, you have friends, सब कुछ है, क्या भी मजा रहा है, तो बुलता है, नहीं, मेंको ने अच्छली बूला, सबसे तब भी मजा रहा था, जब मैं grow हो रहा था, मेरे पास कुछ नहीं था, वह ग्राइणि मेंने किया, वह जो पुरा पुरा प्रोसेस था, वह सबसे एंजॉयबल और थ्रिलिंग था, और में में पुलते हैं, लाइफ सबसे अच्ही हुई, यह जो जिरो सबसे आप सबसे पारेग, अधिक कि सबसे सबांगें, वह जो हो ओते हैं, वह जो सब कुछ रहना है, पहले से इतना मिल चुका रहते हैं, लॉट नॉन्मल में तो में मज़े करें, मज़े क이심 करें सबसे लॉटने लिवगे Seim, था वह जव सब्से सबसे में शर गि казना करूं 100% and मैं एक चीज़ और बजाता हूँ आपको सुनने में शायद यह थोड़ा सा सूपरफिशियल लग सकता है ऐसा होता है मेरको भी एक टाइम पैसा लगता था है कि मैं यार मैं यार मैं नॉट बॉन इन रिच फामिली यह फीलिंग आती है हर एक यंग्स्टर के पास सकती है जब वो दूसरे लोग को enjoy करते हैं लेकिन आपके पैस एक opportunity है कि आप अपने परिवार का वो पहला बंदा बन सकते हो जिसकी वज़े से कि उस परिवार को जाना जाएगा आप सूचो वो जो charm है और वो एक opportunity आपको भगवान ने देके भीजा है अब आप उसको भुनाते हो वो आपके उपर है, whether you make that opportunity count for yourself or not is entirely dependent upon you, यह एक reality है. After achieving थोड़ा बहुत जो हम लोग ने achieve किया है जिन्दगी में, I think यह चीज सबसे प्यारी लगती है कि हमने कुछ achieve किया जब घर वाले इतने नहीं थे capable बट हमने ही किया ना तो घर वालों को भी बहुत खुशी देगा आपको भी और सबको बहुत खुशी होती है 100% So, वैसी आते हैं इंट्रस्टिंग बात पर आता है कि एक question रहता है जारता लोगों के जमागें, सबको करोड़पती बनना है बचपन से मैंने करोड़पती करोड़पती एक बंदा कैसे बन सकता है? एक साल मगरा हम एक टाइम फ्रेम भी थेपको अस लोगों को जल्दी भी चीकरता है चीज तो इससे रिलेटेट क्या बुलना चाहोगे, एक करोड़ एक साल में एक इनसान जो जीरो में है, जीरो साल एक स्टुडेंट हो कैसे अचीव कर सकता है? यहार देखो, सबसे पहली चीज तो यह है कि आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके लिए कि वो एक साल की जर्नी आज से शुरू होगी, और कुछ लोग ऐसे होगे जिनके लिए वो एक साल की जर्नी आज से आठ महीने बाद शुरू होगी, जब आप एक पर्टिकुलर skill बना चुके होंगे. सबसे पहला question जो लोग पूछता है, वो यह कि मैं 1 करोड रुपे कैसे कमा सकता हूँ? So my question to them is, आपके पास यासी skill है, जिसके बदले कि आपको पैसा दिया जाएगा. What is that one skill for which you are going to be paid? तो सबसे पहले तो वो skill identify होनी चीए. और दूसरा, जब आपको यह पता रहता है, मतलब कुछ चीज़ें यहापे बहुत बुनियादी है, एक तो आपके numbers बहुत strong होने चीए. For example, अगर आपको 1 करोड रुपे एक साल में कमाना है, तो आपको रोजाना राउंड 27,400 रुपे कमाना है. तो 27,400 रुपे के लिए आपको एक प्रोड़क बेचना है आपका या दो, या चार, या पांच, या दस, वो डिपेंड करेगा कि आपका प्रोड़क कुन सा है आपके पास. तो पैसे भी नहीं है, तो भी अगर हमें इस जगे पे पहुचना है, तो आपको एक high income skill तो develop करनी ही पड़ेगी. So either you will be needing a physical product, और a digital product, और a digital service. अगर आप एक beginner है, तो as a beginner तो मैं आपको बोलूँगा कि आप अपनी journey के शुरुवात as a freelancer कर. So that you can work with people and give your services और इने और भी शुरू कर सकते हो, किसी एक कंपनी में. So that you can learn selling skills, या अगर आपको funnels बनाने आते हैं, या अगर आप लोगों के लिए Facebook ads run कर सकते हो, या वेबसाइट अगर आपको designing करनी आती है, ये कर सकते हो. अब आप में से बहुत सारे लोग ये बोलेंगे, कि sir मेरे को ये आता है, लेकिन इसमें तो इतने पैसे नहीं दिये जाते, लोग के दिमाग में ये doubt रहता है. इतने पैसे आपको इसले नहीं दिये जाते हैं, because you are not reaching out to the right people. एक छोटा सा example. होटेल तो कोई छोटा सा भी होगा, होटेल एक ये भी है जहां पर हम रुके वे. तो अगर इस होटेल में, आप सोचो, एक दिन का कमरा 24-25,000 रुपे का है. ठीक है? कितने सारे कमरे हैं हापे, सोचो. इनको अगर आप कोट करोगे, कि हम आप से हर महीने के 50,000 रुपीज लेंगे, और हम आपकी ब्रांडिंग करेंगे. और आपकी ब्रांडिंग करेंगे. अगर दोनों कंडिशन्स फिट नी होते हैं, तो आप राइड मार्केट में काम नहीं कर रहे हो. मैं आपको बताता हूँ, अभी यहापे हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं, उन्से भी आज़ा हम पहली बार मिले हैं, उजवल गडवी नीचे आये थे, इंस्ट्रग्राम पे अच्छा कॉंटेंट डालते हैं, उन्होंने भी मुझसे एक चीज पूछी ती किया, राहुल से राइड की प्राइसिंग कैसी होनी जाए, इस नाट माटर, प्राइसिंग कुछ भी हो, वाट माटर्स इस कि आप उसके बदले में लोको को क्या दे रहे हो, एक हमारे मेंटी हैं, यहीं पे रहते हैं मुमबई में, कल मैं मिलूंगा उन से, वो पाँच महीने पहले मेरे एवेंड में थे, पिछले पाँच मेने के उनकी इनका में एक करोड तीस लाग रुपे, अब अगर मैं वन-टू-वन सेशन शुरू करने वाला हूँ, अगर हम इतनी शमता रखते हैं कि हम एक बंदे को इतना सिखा सकते हैं, तो मेरे वन-टू-वन सेशन की फीज 4 लाग रुपीज फ्लिस GST होगी, तो भाई एक बंदा खुशी-खुशी देना चाहेगा, अब एक टाइम तो ऐसा भी था, जब मैं मुह से बोल भी नहीं सकता था, तो जब एक बार आपने अपना प्रॉड़क बना लिया है, तो अगर आप ऐसा बिगिनर शुरू कर रहे हैं, प्लीज स्टाड यो जर्नी आसा फ्रीलांसर, और अगर आप एक सब्जेक्ट माटर एक्सपर्ट हैं, अगर आपके पास एक ऐसी स्किल है, जिससे आप लोगों की कोई problem solve कर सकते हो, या फिर आप लोगों को पैसे कमवा के दे सकते हो, उसकी basis पर आप एक अपना content और एक अपना digital product create कर के दोगे, और उस digital product को आप sell करोगे, यहाँ पर एक rule है जिसको मैं follow करता हूं, वो है 10% of the 10% rule, यानि अगर आपका मान के चलते हैं, 10,000 रुपे का प्रोड़क्त है, तो आपको वो प्रोड़क्त एक हजार लोग को सेल करना पड़ेगा, एक करोड रुपे कमाने के लिए, अब उसका मतलब है कि 1 लाख पीपल शुड़ गेट तो नो अब और यह प्रोड़क्त, 1 लाख का 10 of the 10% rule को फॉलो करना पड़ेगा, और दूसरी चीज यह पर, अगर आप फ्रीलांसिंग में काम कर रहे हो, और आपको पर प्रोड़क्त का माना 30,000, 40,000 रुपीज मिलता है, तो अपको हर मही ने 20 क्लाइं चाहिए, जो कि आपको इतना इंकम दे सके, इनिशली यू नीड़ तो आपके उपर डिपेंड करता है अगर आप एक सब्जेक्ट माटर एक्स और यह मैं दो तरी के आपको क्यों बता रहा हूँ, विकॉस इसमें आपका बहुत ज़्यादा क्यापिटल नहीं लगेगा, आपके बहुत ज़्यादा पैसे नहीं लगेंगे, यू can start your journey with very limited money, but of course you will need to build your skillsets, and on the basis of that you will be earning money, एक बहुत important और बुनियादी चीज है, पैसे कमाने के लिए आपको पैसे नहीं चाहिए होते है, पैसे कमाने के लिए आपको skillset और right direction चाहिए होती है, आपके पीछे ये दिवार है, हमें आपे 5-6 लोग हैं, 5-6 लोग अगर मिलके भी धका I was one of them, तभी आप सोचो ना, ऐसा जादू सुड़ी ना हुआ कि साथ साल तक हमने कुछ भी नहीं करा, and तीन साल के अंदर करोड का income generate हो गया, we changed the direction, we learnt from people, और उसी चीज की वज़े से सब कुछ चेंज हो जाता है, so answering your question, रोज के 27,400 रुपे, इतने clients, या तो आप एक subject matter expert के और पर अपनी journey के शुरुबात करेंगे, पहले एक client लेकर आएंगे, उनको serve करेंगे, gradually आप अपने number of clients बढ़ाते चले जाएंगे, specifically बहुत अच्छे से बता दिया भाही ने, बहुत अच्छे detail में, I think one of the best answers था जो मैंने सुनो, कैसे करना है, तो हमारे event में एसी होता है कि हमारे team में Aditi है, she told me, मैं बहुत सारे events का पाट रही हूँ, मैंने किसी भी event में ऐसा नहीं देखा है, लोगो को, कि राहूल रात को एक बज़े लोगो को बोल रहा है कि खाना और थोड़ा लेट होगा, एक बज़े, लोग बोलते है, सर कोई problem निया, बाद में खाना खालें मैं माक्सिमम लोगो को नाम से जानता था, अनुपरिया अब आप अनसर दीजिए, सोनल आप आप अनसर दीजिए, लोग हिल गए थे देखके, इसा कैसे हो सकता है, आप जब अपने काम से इतना साथ अटाज़् गगे ना, तभी आपके पास इतने रिजाल्स आएंगे, अ obsessed होना बहुत जरूरी है, that is what I feel. लोग गलाच चीज़ों के लिए obsessed होते हैं, we are obsessed with work. You have to be obsessed with work in order to make something substantial and great. Awesome. यह जो control होता ना, audience को control करना, यह मतलब एक कला होते है विसी के लिए, एक rockstar दा, वह रहा, we will, we will rock you. He was a very famous guy, उसका भी एक वीडियो में देख रहा था रिसेंदी, he also had very good control on audience, जो सब के अंदर नहीं होता है, तो बहुत अच्छी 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 होता है, लिकिन audience को control करना यह अगी चीज होती है, और वी जोली passion से या आता है, अच्छी जब करते होना, यार मतलब एक बहुत सिंपल चीज है, आप बहुत सारे यंग्स्टास भी हों है, जो भी देख रहे होंगे इसको, प्लीज फेक मत करो खुद को, डोंट राइन इमिटेट संबड़ी ऐस, आपको पता है एक सबसे बड़ी चीज हो है, मेरको लगता है, कि जिस लेवल पे हम चीजे अभी करते हैं, I don't think there is any other coach in India, जिन्होंने without learning how to coach, यह करा होगा, So whatever I do, I am a natural learner, मैंने कोई trainer नहीं करा है, मैंने कोई coaching नहीं ली यह कहीं से, कैसे coach बनना है, So मैं जो भी चीजे सिखाता हूं, वो जो मैंने करा है, उसी से ही सिखाता हूं, और वो चीजे जिस वज़े से, कि लोग relate कर जाते हैं, क्योंकि मैं बहुत ही एक टाइम पर मेरे पास android phone भी नहीं था, तो मैं इतने basic तरीके से लोगों को चीजे समझाता हूं, कि लोग समझ के relate कर जाते हैं, वो बहुत important है, आप जितना simplified करके चीजे लोगों के सामने लेके जाओगे ना, उतना ही आपके लिए चीजे easy रहेंगे, तो imitate मत करो, जितना ज्यादा simplified, मतलब यह सोचो कि आप audience को ऐसे बता रहे हो, कि उनको कुछ भी नहीं बता, assume मत करो कि आपके audience को कुछ भी पता होगा, वो बहुत जिरूरी है, यह actually curse of knowledge करके concept है, जो मैं बढ़ा हूँ, कई बार रहना जो लोग expert बनते जाते हैं, वो लोग ऐसे jargons यूज करने लग जाते हैं, ऐसे complicated words यूज करने लग जाते हैं, जिसके they don't connect with people, और हमें दिखना यूज को लोगी जाता पसंद आते हैं, जो सिंपल भाशा में, सौरब भाई का में आपने किया थे ना भाई ने, तुम सिंपल वर्ड में बताया थे, मैं लिंक डाल दूँ आप सौरब भाई के अभी podcast का, उसके अंदर में बहुत सिंपली और कई सारी शीजों के बारे में बताया थे, जो काफी अच्छी लग रही थे, आप कोई भी political leader भी उठाके देख लो, सबसे ज़्यादा वही resonate करते हैं, वही successful होते हैं, जो बहुती basic भाशा में बात करते हैं, और दम simply आराम से बात करते हैं, हम यह पर किछी का नाम नहीं लेंगे, नाम नहीं लेंगे, वैसे लोगी अच्छे कमांड वाले होते हैं, लोगो को हिलाते हैं, बहुत से पूछते हैं, यह फील्ड कौनसी फील आज के टाइम पे अच्छी है, यह बहुत से बेस्ट एम अच्छे करें यह भी जैसे, आज गये लोगों बोलते हैं, मुझे डिजिटल मार्टिंग करनी अब गए आप सवाल कि मुझे अगर मैं आपसे पूछूंगा एक सवाल कि कि दुए मिझे पुछेशनाले के मिझे पुछेशन कर तरहिए उम सुरू आप क्या पुछे की पुछेशनागी आप किस्तुर स्वाल पुछे़ और विए जो भर मुझे टो एक टूण सब्सूराना ये पुछेशनागी लोग बोलते हैं चैनल के बिद्टल मार्केटिंग कर आप चूस करते हो कि में को क्रिकेट खेलना या फुट्बॉल खेलना या होकी खेलना या टीटी खेलना या तेनिस खेलना उसके बाद अंधर जाते हो आपको सब कुछ नहीं सीखना इस वीडियो से पहले भी यह लोग मुझे से पुछ रहे था SEO मैंने का मुझे नहीं बता SEO वगरा मैं नहीं करता SEO में को इस बारे मैं नहीं पता ना मैं वेरी openly admitting it कि मुझे वो चीज़े नहीं आती है So digital marketing के वो क्या होगा आपको चूस करना होगा कि आपको email marketing करनी है Facebook ads करना है copywriting करनी है landing pages setup करने है लोगों के business को offline to online लेके जाना है या आप लोगों को कैसे business scale करना है selling में वो बता सकते है या आप लोगों के funnel setup कर सकते है आप अच्छे से perfect webinar कैसे setup कर सकते है perfect webinar में selling कैसे कर सकते है So you will choose one industry या SEO कैसे कर सकते है या व्लॉगिंग कैसा अच्छा कर सकते हैं व्लॉग आप एक डोमेन के एक्सपर्ट बनेंगे अगर देखो मेरी जर्नी भी I've been a good communicator यही जीज मेरे को बतानी है जो मेरा हीमिश भाई के संग भी वीडियो होगा था हीमिश मादान जोए हमारे तो नहीं पेला क्विश्य नहीं पुछा था कि राहूल भाई अच्छे communicator कैसे मेरे को बताता मेरा forte communication है तो हमने हमारा प्रोग्रामी जो लॉंच कर रहा था in one of these things choose one of them all of them are high paying provided you work with clients who are ready to pay you money यह बहुत simple सी चीज है हम जिस hotel में रुके वे हैं यहां पे रुकने के 1000 रुपे लगते है होटेल तो दूसरे भी है काम तो वो भी hotel गई कर रहे हैं यह आपसे ज़्यादा पैसे क्यों चार्ज कर रहे हैं premium clients को attract करते हैं premium location पे हैं premium services provide करते हैं तो premium service के पैसे आपसे लिये जाते हैं तो इससे simple example में आपको नहीं बता सकता यही चीज है हम जिस माइक से यह विडियो बना रहे हैं यह माइक 25,000 रुपे का आता है माइक तो 1200 रुपे का भी आता है यह आपसे इतने पैसे क्यों लेते हैं क्योंकि इसकी quality बहुत अच्छी है तो attract भी उन्हीं लोगों को करेगा and in this world there is no shortage of money opportunities लोग जो की पैसे पे करने की शमतार रखते हैं उनकी कोई कमी नहीं तो आपको figure out करना है कि इस में से मैंने एक niche चूज करनी है पहले niche चूज करोगे यानि की area of expertise फिर industry चूज करोगे कि अब मिरको इस industry वाले लोगों को services देनी है and फिर आप उस industry के जो top वाले लोगे उनके संग काम करना शुरू कर दोगे and that is how you are going to get money एक चोटी सी चूरू कर रहे हैं यह मुझे इतना पैसा क्यों देंगे जो top के तीन clients है आपकी industry कि उनके पास जाओ उनके लिए काम पहले से करके जो अगर email marketing करते हैं उनके campaign setup करके जो और उनको बोलो यह service में आपको देने वाला हूं free of cost एक client आपको मिल जाएगा बाकी दोनों को पहले client दिखा के ले लो कि मेरे पास बोला client है sir उनको हमने यह business लाके दिया है आपको disclose नहीं करना आपने free में करा है या paid करा है फरक भी नहीं पड़ता आप लाके दे रहे हो तो second client आपको ऐसे मिलेगा पहले client के लिए free of cost करो second or third client को paid client आप ले लो फिर उसमें main basically results दिखा कि आप attract करो बहुत सो लोग स्टार्टिंग में देखो बस मुझे क्या मिल जाए मुझे क्या मिल सकता है यह सोचते है वो लोग यह नी सूचते है और क्या दे सकता है ऐसा क्यों होता है यह तो सोचो ना घर में यही तो सिखाया जाता है सबजी लेने जाते थे आप भी जाते होंगा जैसे आप बता रहे थे अम्मी भी बुलती होंगी मेरी मम्मी भी बुलती थी धनिया थोड़ा से जादा डालो ना मेर्ची थोड़ी सी जादा दालो ना कडी बता ओटा ओफिस में जाते थे वहां से कितना लिया जा सकता है What am I getting, what am I getting, इस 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 बशेखाए यह बशेखाए बशेखाए? बशेखाए में द्सकता है कि अमें क्या मिल सकता हूँ इस बनी वे वी नेव बनी तोड आप कैसे कॉंट्रिब्ट कर वागे बशेख्यों में यह एकशेल में इस बड़ने कि लेना एक अप्रोक्सिमेटली नंबस थियुक्त है कि हमने 1 Trillion Dollar करें तो 842 billion dollars हमने लोगों के लिए बनाया है तो इसमें अपने लेनी वही मेरे लेनी उतना दूसरों के लिए बनाया Amazon वह पैसे तो पैसे बनेगा Amazon एक अच्छी सर्विस भी देता तो आज मैं घर बेटे बेटे हैं हरचीज और दे सकते हैं, जो बात प्रडूक्त की यहां आज के प्रोडुक्त करें दे ना हुआ है और भी अट रहा है बूसे वोल्यूम दो तरीके होते हैं आप एक नीश को पगड़के उलोको अलोको हाय एंड पर बेच के बहुत कमा सकते मुझे भी बेचनी है, अमारा टारगे अगले एक साल में दो लाग किताब करने का तो मैं अपने उपर भी पूरा फोकुस कर सकता था ना यहाई बड़ाइट करना है यह चीज बहुत जादा इंपोर्टन एक आप लोगो के लिए क्या कर सकते हूं अब जैसे बुक में भी आप देखेंगे तो यह हमारे जितने भी मेंटीज हैं जिनको आपने फीचर करें यहां तक आखे मेरा जो चाप्टर है इस बुक में वह यहां पे ख़तम हो गया पेज 48 तक है मेरा बाकी जो पूरा का पूरा वो मारे मेंटीज के उपर एपर एपर ए अब हम नीचे लाइबरेरी में भी रखे जाएंगे जाएंगे नाइस भाई क्वेश्चिन यह कि आपकी कितनी डिफरेंट सोस आफ रेवन्यू है बोले जाते है कि एक एवरेज मिलिएनर की उच्वली छे साथ होती है नो यह सच में सच है नित है या फिर आपकी कितनी है म रहा आपिले इंक जो हम लोग इंटर नाशनल मारे और मारे प्रोड इंकम आती है था मेरे कोचिंग प्रोग्र्म्स और चांशियमनेंस अनको बहुत सारे जाते हैं ओन फिर यह फिर फ्री अफिर और आप स्क्रीम आपंए तो वहां से मारे पास इंकम आती है इसके लगर हम और पर्टिकुलर ब्रांड को एंडॉर्स कर रहे हैं, वहां से हमारे पास इंकम आती है, फिर हमारा बुक भी रिसेंट्ली लाउंच कर रहा है, जो आप लोग मैं से कई लोग ने पड़ी होगी, अजने हैं, अल उब रिवल्व अराउंड माइफ एंड आड़े, यहां से कम्यूनिकेशन, सबकुछ उसी के उपर ही है, तोसी के आसपास ही हमने सारी चीजे बिल्ड करें लेकिन एक मित जो लोगों के माइंड में होता है, वह यह कि शुरू में मेरको मुल्टिपल सोर्से ब चाहिए है, शुरू मेरको पासिव इंकम चाहिए है, यह सारी चीजे चाहिए यह से नहीं होता है, फिर्स्ट यू नेट तो फुल फ्लेजर अपको पैसे दे रहा है, आपके प्रेजंस के बिना भी, देन यू डिवर्सिफाइए, और यह जैसे हमारे और वी प्लांस जो हम इंप्लिमेंट करने वाले हैं, वहां से भी, then there are a few small businesses, wherein I have invested some money, and we make money out of that also, तो उनको भी funding मिल गया, जिनको पैसे की ज़रूरत थी, और वहां से भी हमारे पास कुछ इंकम आती है, पहले फोकस करो, अच्छे से वह बन जाए, सिस्टमाइस कर दो उसको, फिर नेक्स सोर्स प इंकम के बारे में, और कोई एक specific चीज जो आपको लगता है, ordinance को पता होनी चीज है, यार मेरे को यह लगता है कि जो एक बहुत जादा जरूरी चीज है, बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत है, please don't fall for every shiny object that comes your way, आपको क्या लगता है, कहीं पे अगर आपको ए in the poor income strata, सबसे जादा पैसे उनी लोगों के जाता है, क्योंकि उनी लोगों को वो लालत सबसे जादा जल्दी आ जाता है, आप किसी का भी देख लो, जिनके 10 लाग रुपे पहसे है, 15 लाग रुपे, वैसे पैसे नहीं होंगे, कही नहीं पैसे आरेंज करके आपर डाले हो जो लोग starting में early adopters होते हैं, जो लोग पहली trend को समझ लेते हैं, starting में करते हैं, लेकि बात आम हो जाती है, हर रस्ते पे दूसरा इंसान की क्रिप्टो की बात करना start करते है, किसी तो investor नहीं बोला था, कि जब एना मेरे घर वाली भाई, उस investment के बार है बात करना चालू कर दे तो मा वो टाइम पर भाग जाता है, वो तो यार किसी भी product का एक life cycle हो जाना है, पहले उपर जाता है, फिर stagnant हो जाता है, फिर उसके बाद downfall होने लग जाता है, तो maximum लोग जाते तब है, जब वो बिल्कुल top पर पहुंच जाता है, और उसके बाद फिर downfall होना होता है, और इडवाइस आप ऐसे लोगों से ले रहो तो आप कहां से फिर आगे बन पाऊ गया है, यह, that is what, you know, easy income sources जहां पर भी लोग को दिख जाते हैं, आपर लोग फिसल जाते हैं, नहीं पर नुकसान हो जाते है, I don't fall for these things, I have never have, मैं आपको एक एक जामपल देके बताता हूँ, मै मैं अगर बहुत असानी से चाहता है, तो तीन ब्रांट के संग काम कर ले था, मैं पर थीन लाख रुपे आ जाते हैं, तीन लाख रुपे जो बंदा 500 रुपे महीने पर था, सोच रहा हूँ कितना बड़ा लालज था वो, मैं नहीं कर रहा हैं, and it is because of those values and those ethics that whatever we are doing today, we can hold our head high that we are very proud about what we do, कि कि अब कभी भी छोटे फायदे के लिए, आसानी से पैसे कमाने के लिए मच जाओ, वो long lasting कभी भी नहीं रहेगा, whatever that comes easily, जा भी easily सकता है, और वो actually long lasting, short term में मिल भी जाएग, फिर क्या करोगा इसके बाद, एक और बहुत interesting question, अभी मेरे दिमाग में है, email marketing से related कि email marketing का, मतलब पहले तो मुझे पता है कि हाँ पहले बहुत जादा scope था, अभी भी क्या email marketing का scope है, email marketing के लोगों को focus करना चाहिए, जैसे कि मैं recently एक book पच्छा था, launch, Jeff Walker के book है, उसके अंदर उनने पूरा chapter बना दिया था, कि आपकी email list is next to printing money, अगर मतलब कोई चीज close हो सकती प्रिंटिंग मनी के तो ओ है आपकी email list, right, वो बोले थे कि मैं एक बार अपने college में गया था, school में, बच्छो के school में, वह पे लोग बोले थे कि मैं दूसरे parents से बात करा था, वो बोले थे करने आपने बच्छों को पढ़ाने के लिए, Jeff Walker बोले थे कि मेरे पास email list है, मैं एक हो जाएगा, बच्छो के फीज का पुरा, so क्या है इंडिया में applicable है? मैं आपको एक्जामपल भी देके बताता हूं पहले, पहले एक्जामपल दूँगा फिर आप से सवाल पुछूँगा हमारी टीम में कोई था और उन्होंने बोला था, मैंको एको एक्टिवा लेने का म फोन नंबस, दो तीनों, लेकिन आपकी इमेल इडी सेम रही होगी फिले पांच से साल, that is the relevance of an email address, दूसरी चीज़ और यह बनाया नहीं था पहले से, प्लान नहीं करा था, मैं इनसे रांडम क्वेश्चिन पूछा है, आप बहुत सारे लोग ऐसे होंगे, जिनके पहले से फोन नंबस बदले होंगे, लेकिन email ID सेम रहती है, दूसरा, आप फोन वाश्रूम में बैठके भी देख सकते हो, कहीं पर भी सोते वे भी, आप मेल तभी चेक करोगे, जब एक थोड़ा से प्रोफेशनल माइंसेट के संग रहोगे, you are more in the decision-making mode, you are more serious, email marketing is absolutely worth cold, मैं इसलिए ऐसे बहुत सारे content creators हैं, जो millions of followers भी रखते हैं, but we monetize so much more than them, because हमारी इमेलिंग लिस्ट है 1.5-4 लाख लोगों की, अब एक बहुत छोटा सा एग्जामपल है, 1.5-4 लाख लोगों को अगर मैं mail करता हूं, और सिर्फ 1% भी conversion हम करता है, 1% is 4,500, 1% छोड़ो, 0.5% भी conversion करता ह जो 2,500 होता है, 2,000 conversion भी अगर मैं किसी product करता हूं, और वो product 5,000 रुपे का होता है, तो आप calculate करो वो कितना income हो जाए, जो कि लोग अपनी पूरी life में भी कमी नी कमा सकता है, that is the power of an email item, email list. एक interest, अब भी question आया है, यह तो मैं question हमेशा पूछने ही वाला था, पुदानी सतीज भाय से inspired हो भी ने कितने अगर आप comfortable हो बता सकता है, मतला एक range भी बता दो, just because लोगों के inspiration पैसे सी मिलता है, यह तो है, मतला काफी जादा मिलता है, so, यार मैं income की तो बात नी करूं है, मैं यह जरूर बता सकता हूं, मेरी community में इससे में 30,000 लोग हैं, और हमारा product का average price point आपको पता है, communication and business mastery को हमारा program है, around 7,000 और program हमारा 20,000 रुपे का है, और बाकी सारी चीज़े तो आप calculate कर सकते हो, within a period of 3 years, कितने results होंगे, क्या चीज़े होंगे, क्या चीज़े होंगे, क्य कर सकते होंगेगे, क्या है एक और छोगरेंगे, क्या है बढुति, क्या कर शालिएऔर टोल देहां धियूर और wehl样 मेरेसे आपको से अरचीज़े होगा थापक, और समके से devices in稱 press, अबने मैरे मेरे मैंす ब्रॉक्तिवी तोपनों से लोग दगिक्वाः कितना, इसाना नहीं मेरे भी शुरू में जो entrepreneurial motivation था, वो money के थू था but now it has changed, it is all about contribution contribution नहीं होता तो अभी हम 11 बजे वीडियो नहीं कर रहे होते ती रात को क्योंकि है पैसे तो ठीक आई रहे है रहे है पैसे तो आप सोचो ना यार मतलब इमेलिंग लिस्ट है मैं आपको मेल कर सकता हूं हर महीने अगर मैं दो इमेल प्रोमो करता हूं we can very easily make more than rupees 1 crore, I can live in any part of the world and actually make money I don't need to do coaching, I do it because I know that that gives me maximum satisfaction मैं इस होटेल की भी बात करता हूं इंडिया का सबसे अच्छा होटेल में से लेकिन इनको वो दुआई नहीं मिलती होंगी जो हमें मिलती है बहुत सारे लोग सब्राइज भी होते हैं, but it just comes naturally and this is a true money makes you more of what you already are, if you are confused, you will be more of a giver in life मेरी मम्मी भी बुल थी कि मुझे कल पूने जाना है कि देड़ 2,000 रुपे होंगे, तू क्या बाले को 5000 रुपे देढ़े मैंने का ऐसा भी नहीं करता भाई मैं, लेकिन अगर कहीं पर मुझे दिखता है कि कोई बंदा नीडी है, जिनको ज़रूरत है, करना चाहिए, देना चाहिए एमपथी होना ज़रूरी एक लेवल पर आपको अचीव करने के लिए चीज़ है, और ये चीज़ भाई ने बोले ना, एक टाइम तक पैसा रहता है, बट फिर वो लेवल, अगर आपको क्रॉस करना है तो फिर पैसा आपको फोकस हटाना ही पड़ेगा, कुछ लोगो नेश तो आप कितना परसंट कंवर्जन, इसे तो आपको काफी अलग होता है, डिपेंड न दो ओडियंग प्रोड़क्त, बट हाँ, क्या किसको कर रहे है, तो एक एवरेज फिर भी कंवर्जन, आपको कुछ एवरेज बोल सकते हो, बता सकते हो, इतना एवरेज आपको बताया है आपको इमेलिंग लिस्ट है, और आपको एमेलिंग लिस्ट के पैसे भी देने होते हैं, लेकिन आपको यह बताए कि आप प्रोड़क्त किसी को पिछ कर रहे हो, और अपको पॉइंट प्रोड़क्त कर रहे हो और बताया है, यानि कि अगर आप 99.5% लोगों से भी रिजेक पर करेंगे तो मिर को पता है कि वो अगर मैं ऐसे मेल पे इतने कम प्राइसिंग के प्रोड़क नहीं सेल करता हूं तो लेकिन अगर वह मैं मेलिंग लिस्ट को भेज दूंगा तो वह तो बहुत ईसली 2% 5% लोग ले सकते हैं तो अगर 5% लोग ले रहे हैं तो आप काल्कुले अगर उसनों ने रीच कम कर दिया आप क्या करोगे है अल्गॉरिफम बदल गया कुछ भी हो गया आप सोचो यार नोबडी वस क्रेटिंग रिल्स इंस्ट्राम ने मजबूर कर दिया कि आपको कॉंटेंट में ज्यादा विसिबिलिटी चीए रिल्स बनानी पड़ेंगी व वही जो मैंने पहले बोलागा शाइनी ऑब्जेक्ट सिंड्रोम पर मज जाओ बिल्ड एनिधिंग एवरिटिंग जो की लेगसी पर हो आज आप कोई भी काम कर रहे हो आस्क यॉसल्फ दिस क्वेश्टिन क्या मैं इस काम को आज से 5 साल बाद भी कर रहा हूंगा रास्ता ब बहुत से बच्चों में बच्ची जो यंग होते युशली गिल्तिया करते हैं मैंने देखा हूं कि इसमें लग रहा है कि इसमें पैसा हो गुझ जाते हैं वही दिखते हैं सच में I enjoy it क्या मुझे पसंद है क्या सच मैं इसके बना हूं जैसे कि भाई ने बुर ना मैं भी अ इतने कम लोगों को मिल रहा है कि time spend करने मैं तो कौन कर सकता है इतना नहीं यार इसमें प्लेजर आपसे मिलके आँ अच्छा लगा रहा है कि मैं भी सीख भी रहा हूं प्लस content भी बना हर चीज हो रही है और जैसे कि हमने start me video में बुला था कि एक करोड है तो title में उसका वही रुपीज बन कर और strategy workshop जहां पर आप कैसे शुरू करोगे कैसे scale करोगे कैसे आप आगे opportunities अपने ले बना सकते हो और कौन सा रास्ता आपको लेना यह सब कुछ हम आपको इसमें बताएंगे and हम आपको इसमें हमारे mentoring program का part बरने का भी opportunity देंगे which is a paid opportunity तो अगर आप इस mindset से आपना चाहते हो कि मिरको सिर्फ सीखना है और अपने उपर investment करने से में तोड़ा सा घबर आता हूं तो please don't come in order to become successful you should also be ready to invest time and money upon yourself so हम आपको 90 minutes का concrete value देंगे भर के सिखाएंगे चीज़े and then हम आपको मारे mentoring program का भी part बनने का मौका देंगे of course it is gonna be your choice whether you become a part of it or not but come with the mindset of learning and implementing I think पका value मिलेगी कि तो personally मैं खुद भी आता हूं मैं खुद भी भाई से सीखता हूं आप सौरब भाई से सीख रहा हूं आप से सीख रहा हूं बहुत सरी valuable चीज़े है जो इंडिया में काम करती है इंडिया के साप से काम करती है इसलिए मैं बहुत प्यार से अच्छे से कर मैं बोल सकता आप लोगों को जॉइन करो आप सीखो कुछ ना कुछ वर्थवाइल मिलेगा इतना तो पका बोरो यह सब चीज आपने को स्कूल कॉलेज में कभी नी सिखा सकता है अब जहां पर लागव रुप आपने इन्वेस्ट किया ना वो नहीं लोगा अगर अगर सीखने को मिला होगा अगर कोई और कुछ आप लोगो भाई से पूछने के लिए कुछ कुछ आप लोगो को लगता है तो कमेंट सेक्षिंट ने पूछ कर रहे हैं आप देखो वीडियो का टाइटल था हाओ तो आन रूपीस बन करोर हमने उसके बारे में कम बात करी है हमने यह आपको लाइफ में भी करने है थांक यू थांक यू थांक यू सो मच बाबाए